Hello students, welcome to my channel unique lab of knowledge. और हम पढ़ रहे थे the enemy lesson जो कि लिखा है पाल बक ने। इसके हमने चार पार्ट पढ़ लिए थे। आज इस वीडियो के अंदर हम इसका पांचवा पार्ट जो है वो पढ़ने वाले हैं। चौथे भाग के अंदर हमने पढ़ा था कि सदाओ के पास एक मैसेंजर आता है उसको बुलाने के लिए, क्योंकि उसको जनरल ने बुलाया था, वो बीमार हो गया था, उसको कोई तकलीफ हो गई थी, इसलिए सदाओ चूंकि एक बहुत बड़ा डॉक्टर था जापान का, वो उसको बुलाने के लिए आया था। अब सदाओ जनरल के पास जाएगा, वहाँ पे क्या होता है, वो क्या सवाल जवाब होते हैं उनके बीच में, और जो कैदी होता है डॉक्टर सदाओ के घर में उसका आगे क्या होता है, वो सारा कुछ हम इस वीडियो के अंदर पढ़ने वाले हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, ऊपर देखिए ब्रैकेट में लिखा है Sadao goes to see the general. Sadao जो है वो जनरल को देखने के लिए जाता है, जो मैसेंजर होता है वो बुलाने के लिए आता है, तो सदाओ जनरल के पास जाता है उसको देखने के लिए। तो पढ़ते हैं आगे क्या होता है। ऑफ कोर्स, निस्संदेह, the general said weakly. General weakly का अर्थ होता है कमजोरी महसूस करते हुए, क्योंकि वो बीमार होता है इसलिए वो कमजोरी महसूस करता कहता है कि निस्संदेह है। अब यहाँ पे होता क्या है देखिए, सदाओ जो होता है वो सारी बातें बता देता है जनरल को, और सारी बातें सुनने के बाद में कि किस तरीके से वो कैदी इसके घर में है और ये उसका इलाज कर रहा है, सुनने के बाद में जनरल कहता है ऑफ कोर्स, निस्संदेह, I understand fully, मैं पूरी तरह से समझ गया हूँ, बट that is because, यही कारण है कि I once took a degree, मैंने एक बार एक डिग्री ली थी इन प्रिंसटन, प्रिंसटन के अंदर, सो फ्यू जापानीज है। प्रिंसटन एक यूनिवर्सिटी है जो कि अमेरिका के अंदर है। तो यहाँ पे जनरल कह रहा है कि मैंने प्रिंसटन यूनिवर्सिटी से एक डिग्री ली थी, सो फ्यू जापानीज है, और ये डिग्री बहुत ही कम जापानियों के पास है, यानी बहुत ही कम जापानीज लोग ऐसे हैं जिन्होंने इस डिग्री को किया है अमेरिका जा करके। I care nothing for the man excellency, Sadao said. तो सदाओ क्या कहता है देखिए, I care nothing for the man, मुझे उस आदमी की बिल्कुल भी परवाह नहीं है, यानी मैं उसकी परवाह नहीं करता हूँ। एक्सीलेंसी, एक्सीलेंसी एक वर्ड है जो कि बहुत बड़े ऊंचे पदों पर होते हैं, जैसे राज्यपाल, महामहिम, इसका अर्थ आप ले सकते हो, राज्यपाल के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, तो महामहिम आप इसका अनुवाद कर सकते हो। तो सदाओ कहता है महामहिम, मुझे उस आदमी की बिल्कुल भी परवाह नहीं है, but having operated on him, क्योंकि मैंने उसका ऑपरेशन किया है, विद सच सक्सेस, इतनी सफलता के साथ। आगे वो कुछ बोलना चाहता है कि मैंने इतनी सफलता के साथ उसका ऑपरेशन किया, उसकी जान बचाई है, लेकिन उसकी बात को बीच में काट दिया जाता है जनरल के द्वारा, और जनरल कहता है यस यस, हाँ हाँ, the general said, general कहता है it only makes me feel, इससे केवल मैं ये महसूस करता हूँ, यू कि तुम, more indispensable to me. Indispensable कहते हैं जो कि बहुत ज़्यादा जरूरी हो, मतलब बहुत ही ज़्यादा आवश्यक हो। तो जनरल ने क्या कहा यहाँ पे, कहा कि इसीलिए मैं महसूस करता हूँ कि तुम मेरे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो, इंडिस्पेंसेबल हो। एविडेंटली, स्पष्ट रूप से, you can save anyone, तुम किसी की भी जान बचा सकते हो। You are so skilled, तुम बहुत स्किल्ड हो, तुम बहुत कुशल हो, बहुत दक्ष हो तुम। यू से, तुम कहते हो, you think, कि तुम सोचते हो, I can stand one more such attack. Stand का अर्थ होता है सहन करना। तो यहाँ पे जनरल डॉक्टर सदाओ से कहता है कि तुम ये सोचते हो कि मैं सहन कर सकता हूँ वन मोर सच अटैक, इस प्रकार का एक और attack, as I have had today, जो मुझे आज पड़ा था, यानी आज जो मुझे अटैक हुआ था, यानी हार्ट अटैक आया था जनरल को, इसलिए डॉक्टर सदाओ को बुला के लाया था मैसेंजर। तो यहाँ पे जो जनरल है वो कह रहा है कि तुम्हें लगता है कि मैं एक और अटैक इस प्रकार का सहन कर सकता हूँ? Not more than one, एक से ज़्यादा नहीं। सदाओ सेड, सदाओ कहता है कि एक से ज़्यादा आप सहन नहीं कर पाओगे अब। Then certainly, तो निश्चित रूप से, I can allow nothing to happen to you, मैं तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूंगा। जनरल कहता है डॉक्टर सदाओ से कि यदि मैं अटैक और ज़्यादा सहन नहीं कर सकता तो मैं तुम्हें तो कुछ नहीं होने दूंगा। The general said with anxiety, anxiety मतलब चिंतित होते हुए, चिंता के साथ जनरल ने कहा। His long pale Japanese face, अब जनरल का जो लॉन्ग पेल, पेल मतलब पीला सा, जापानीज फेस जो था, बिकेम एक्सप्रेशनलेस। एक्सप्रेशनलेस कहते हैं कोई भाव ना होना, उसको कहते हैं भाव रहित। तो जनरल का चेहरा जो था वो भाव रहित हो गया। Which meant that, जिसका मतलब ये था कि he was in deep thought, कि वो बहुत ही गहराई से सोच रहा था। You can not be arrested, the general said. General ने फिर आगे डॉक्टर सदाओ से कहा, you can not be arrested, तुम्हें गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। क्लोजिंग his eyes, अपनी आंखें बंद करते हुए जनरल ने कहा कि तुम्हें गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। Suppose you were condemned to death, अब यहाँ पे जनरल क्या कहता है, सपोज कि तुम सोचो, you were condemned to death, यदि तुम्हें मौत की सजा हो जाए, एंड the next day, और अगले ही दिन, I had to have my operation, मेरा ऑपरेशन करना पड़े तो क्या होगा। तो इसलिए जनरल इसको कहता है कि तुम्हें गिरफ्तार तो मैं नहीं होने दूंगा, क्योंकि यदि तुम्हें गिरफ्तार कर लिया गया और तुम्हें फांसी की सजा हो गई, मौत की सजा हो गई और मेरा ऑपरेशन करना पड़ा तो कौन करेगा। There are other surgeons excellency, said Sadao suggested, Sadao ने सुझाव दिया। There are other surgeons, की और भी सर्जन हैं, एक्सीलेंसी महामहिम, जापान के अंदर और बहुत सारे सर्जन हैं, वो आपका ऑपरेशन कर सकते हैं। नन I trust, मैं किसी का भी विश्वास नहीं करता। The general replied, general ने जवाब दिया, मुझे किसी भी दूसरे डॉक्टर का विश्वास नहीं है। The best ones have been trained, कि सबसे अच्छे से अच्छे जो डॉक्टर है ना, have been trained, उन्होंने ट्रेनिंग ली है, प्रशिक्षण लिया है, बाय जर्मन्स, जर्मन लोगों के द्वारा। And would consider the operation, consider का अर्थ होता है मानना, और वो ऑपरेशन को मानेंगे, ऑपरेशन को समझेंगे, सक्सेसफुल, सफल। इवन if I died, यदि मैं मर भी गया तो भी वे कहेंगे कि ऑपरेशन सफल हो गया, क्योंकि वो जर्मन जो है उन लोगों से उन्होंने ट्रेनिंग ली हुई है।
तो यहाँ पे एक जनरल का कहने का मतलब है कि जर्मन के जो लोग हैं वो अच्छी तरीके से ट्रेनिंग नहीं देते हैं, जर्मनी से जो डॉक्टरेट की पढ़ाई करते हैं वो ज़्यादा कुशल नहीं होते हैं। I do not care for their point of view. आगे जनरल कहता है I do not care, मुझे परवाह नहीं है, for their point of view, उनके पॉइंट ऑफ व्यू की, यानी उनके दृष्टिकोण की, उनके नजरिए की बिल्कुल भी मुझे परवाह नहीं है। ही साइड, साइड मतलब गहरी सांस लेते हुए जनरल ने कहा। आगे और बोला, it seems a pity that, seems a pity मतलब दया की बात है, खेद की बात है, दैट की we can not better combine, कि हम कंबाइन नहीं कर सकते, मिला नहीं सकते, the German ruthlessness, German ruthlessness को, रूथलेसनेस कहते हैं कठोरता को, कि बड़े दुख की बात है कि हम जर्मन लोगों की जो कठोरता है उसको मिश्रित नहीं कर सकते, कंबाइन नहीं कर सकते with the American sentimentality, American sentimentality के साथ। सेंटिमेंटलिटी मतलब इमोशन की, फीलिंग ऑफ इमोशन आप बोल सकते हो, इमोशन की जो भावना होती है उसको बोलते हैं, भावनात्मक जो एक उनका नजरिया होता है अमेरिकन का वो। तो यहाँ पे जनरल क्या कह रहा है कि हम जर्मनी के जो लोग हैं उनकी कठोरता को और अमेरिका के लोगों की सेंटिमेंटलिटी को, भावुकता को मिश्रित नहीं कर सकते, दोनों को मिला नहीं सकते। बड़े दुख की बात है कि हम जापानीज लोग हैं, उनके अंदर या तो कठोरता होगी या फिर सेंटिमेंटलिटी होगी, दोनों चीज़ें एक साथ नहीं होगी। Then you could turn your prisoner over to execution. अब यहाँ पे आगे क्या कहना चाहता है देखिए जनरल कह रहा है कि यदि तुम्हारे अंदर जर्मनी के लोगों की कठोरता होती, you could turn your prisoner over to execution, तो तुम उस प्रिजनर को एग्जीक्यूशन के लिए यानी सजा के लिए सौंप देते, यानी आर्मी को सौंप देते, पुलिस के हवाले कर देते यदि तुम कठोर होते तो। And yet I could be sure, और मैं विश्वास कर सकता हूँ, you would not murder me, कि तुम मुझे नहीं मारते, वाइल I was unconscious, यदि मैं बेहोश भी होता तो। कि यदि तुम्हारे अंदर ये दोनों चीज़ें होती, जर्मनी की कठोरता होती तो तुम उसको सौंप देते सजा के लिए, उस कैदी को इलाज नहीं करते उसका, और अमेरिका की सेंटिमेंटलिटी यानी भावुकता होती अमेरिका के लोगों में जैसी होती है, तो तुम मेरा मर्डर नहीं करते जब मेरा ऑपरेशन करते, क्योंकि मैं तो बेहोश होता, क्योंकि तुम भावुक होते इसलिए। The general laughed, general जो था वो हंसा, यानी मजाक करने की उसको इस तरह की आदत थी इसलिए उसने ऐसा बोला, तो वो हंसा। He had an unusual sense of humour. Sense of humour कहते हैं मजाक करने की एक भावना, सेंस ऑफ ह्यूमर यानी मजाकिया नजरिया बोल सकते हो आप। तो जनरल के अंदर बहुत ही असामान्य सेंस ऑफ ह्यूमर था। एज जापानीज, एक जापानीज के रूप में, could you not combine these two foreign elements, क्या तुम इन दो विदेशी एलिमेंट्स को कंबाइन नहीं कर सकते, यानी जर्मन रूथलेसनेस, जर्मनी के लोगों की कठोरता को और अमेरिका के लोगों की सेंटिमेंटलिटी को, क्या तुम दोनों को कंबाइन नहीं कर सकते, क्या ये दोनों गुण तुम्हारे अंदर नहीं आ सकते? He asked, उसने पूछा।
Sadao smiled, तो सदाओ मुस्कुराया। I am not quite sure he said, उसने कहा I am not quite sure, मुझे पूरा यकीन तो नहीं है, पूरा मैं आश्वस्त तो नहीं हूँ कि मेरे अंदर ये दोनों चीज़ें हो। बट फॉर your sake, लेकिन आपके लिए, I would be willing to try, मैं कोशिश करूँगा, यानी मेरी कोशिश करने की इच्छा है। एक्सीलेंसी महामहिम, उसने कहा कि मेरी कोशिश करने की इच्छा है कि मेरे अंदर ये दोनों जो गुण है वो हो। The general shook his head, तो जनरल ने अपना सिर हिलाया। I had rather not be the test case, मैं तो टेस्ट केस नहीं बनना पसंद करूंगा। टेस्ट केस मतलब कि मैं अपने ऊपर तो ये प्रयोग नहीं करवाने वाला तुमसे। He said, general ने कहा। He felt suddenly weak, अचानक से जनरल है उसने कमजोर महसूस किया अपने आप को। एंड ओवरवेल्म्ड, ओवरवेल्म्ड का अर्थ होता है मतलब बहुत ज़्यादा भाव विभोर हो जाना, बहुत ज़्यादा भावनाएं आ जाना एकदम से, फुल ऑफ फीलिंग्स जिसको आप बोल सकते हैं। तो जनरल है वो उसने अपने आप को बहुत ज़्यादा कमज़ोर महसूस किया अचानक से और वो ओवरवेल्म्ड हो गया था। अब ओवरवेल्म्ड किससे हुआ था? With the cares of his life, जो जीवन के अंदर उनकी सफलताएं थी, एज एन ऑफिशियल, एक अधिकारी के रूप में, in time such as these when repeated victory brought, कि बार बार उनकी जीत हुई थी, ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटीज, और इसलिए उनके ऊपर बहुत ज़्यादा बड़ी जिम्मेदारियां आ गई थी। ऑल ओवर, अब देखिए आगे बताया इस जनरल के बारे में, क्योंकि इसने बहुत ज़्यादा युद्ध लड़े थे। All over the South Pacific, जो दक्षिणी महासागर है उसके अंदर बहुत सारी इन्होंने लड़ाइयाँ लड़ी थी और बार बार इन्होंने जीत हासिल करी थी। ये देखिए यहाँ पे लिखा रिपीटेड विक्ट्री, यानी बार बार इनकी जीत हुई थी। तो उस पुराने टाइम को याद करके ये ओवरवेल्म्ड हो गए थे, उन बातों को याद करके। It is very unfortunate that, ये बड़े ही दुर्भाग्य की बात है कि this man should have washed up, कि ये आदमी बह करके आ गया ऑन your door step, तुम्हारे दरवाजे पर। He said irritably, irritably मतलब चिड़चिड़ा होते हुए। तो जनरल ने चिड़चिड़े भाव के साथ कहा कि बड़े ही दुख की बात है कि ये व्यक्ति तुम्हारे दरवाजे के पास आ गया। I feel it so myself, मैं भी ऐसा ही महसूस करता हूँ। सदाऊ सेड जेंटली, सदाऊ ने जेंटली बहुत बार शब्द आया स्टूडेंट्स इस लेसन में, इसके दो अर्थ हैं, एक इसका अर्थ होता है आराम से और दूसरा इसका अर्थ होता है शिष्टता के साथ, बहुत ही मतलब सम्मान के साथ कोई बात हम बोलते हैं तब इसको लिखते हैं। तो सदाऊ ने यहाँ पे चूंकि बड़ा अधिकारी है तो वो उनको एक्सीलेंसी कह करके बुला रहा है, महामहिम कह करके बुला रहा है, तो यहाँ पे जेंटली का अर्थ होता है शिष्टता से। तो सदाऊ ने बड़ी ही शिष्टता से सम्मान के साथ कहा कि मुझे भी ऐसा ही लगता है। It would be best, ये सबसे अच्छा होगा, if he could be quickly quietly killed, यदि उसको क्वाइटली मतलब चुपचाप, किल्ड मतलब मार दिया जाए।
The general said, general ने कहा। तो जनरल ने एक सुझाव दिया डॉक्टर सदाओ को, सबसे अच्छी बात यह होगी कि हम उसको बहुत ही शांति से मार देते हैं, किसी को पता ही नहीं चलेगा। Not by you, तुम्हारे द्वारा नहीं, बट बाय समवन, किसी एक ऐसे व्यक्ति के द्वारा, who does not know him, जो उसे जानता नहीं। यानी तुम नहीं मारोगे उसको, बल्कि कोई ऐसा व्यक्ति उसे मारेगा जो उसको जानता ही नहीं। I have my own private assassins, assassins कहते हैं हत्यारों को, जो पैसे लेकर के हत्या करते हैं। तो डॉक्टर सदाओ से कहा जनरल ने कि मेरे पास प्राइवेट असेसिन्स है, यानी मेरे खुद के निजी लोग हैं कुछ जो मेरे लिए हत्या कर सकते हैं। सपोज, सोचो, I send two of them, मैं दो को भेज देता हूँ, टू your house to night, आज रात को तुम्हारे घर, और बेटर, और अच्छा हो, एनी नाइट, या किसी और रात को भेज देता हूँ दो जनों को। You need know nothing about it, तुम्हें इसके बारे में कुछ भी जानने की जरूरत भी नहीं है। It is now warm, और अब ये जो मुद्दा है वो वार्म है यानी गर्म है। What would be more natural, तो इससे ज़्यादा स्वाभाविक बात क्या होगी, नेचुरल बात क्या होगी, then that you should leave the outer partition, और तुम जो आउटर पार्टीशन है, तुम्हारा बाहरी हिस्सा है, of the white man's room, उस गोरे आदमी के कमरे का, ओपन, उसको तुम खुला छोड़ देना, टू the garden, जो कि गार्डन की तरफ खुलता है, वाइल he sleeps, जब वो सो जाता है। तो जब वो सो जाता है तो तुम जो गार्डन की तरफ हिस्सा खुलता है आउटर पार्टीशन, उसको तुम खुला छोड़ देना, और दोनों जो हथियारे मैं भेजूंगा वो उसको मार करके वापस आ जाएंगे, तुम्हें इसके बारे में ज़्यादा जानने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। Certainly it would be very natural, निश्चित रूप से ये बहुत ही ज़्यादा स्वाभाविक होगा, नेचुरल होगा। सदाओ एग्रीड, सदाओ सहमत हो गया था। इनफैक्ट, वास्तव में, it is so left open every night. Sadao ने क्या कहा, लेफ्ट ओपन, खुला रखा जाता है, एवरी नाइट, हर रात को। सदाओ ने कहा कि वो दरवाजा जो है गार्डन की तरफ का, वो तो हमेशा खुला ही रहता है। <clears throat> Good, बहुत बढ़िया। The general said, general ने कहा, यॉनिंग, यॉनिंग का अर्थ होता है जमाई लेते हुए, उबासी लेते हुए का। They are very capable assassins, वे बहुत ही योग्य हत्यारे हैं, असेसिन्स हैं यानी योग्य हैं, बहुत कैपेबल है अपने काम के अंदर। They make no noise, कोई भी आवाज़ नहीं करेंगे। And they know the trick, और उनको ट्रिक भी पता है, of inward bleeding. Inward bleeding मतलब आंतरिक ब्लीडिंग, यानी शरीर के अंदर अंदर ही रक्त का बहना। जैसे कोई ऐसी जगह चोट मारना सिर के ऊपर कि बाहर खून ना निकले और शरीर के अंदर ही अंदर खून बह करके इंसान की मौत हो जाए। तो यहाँ पे जनरल ने कहा कि जो हत्यारे हैं वे इनवर्ड ब्लीडिंग की ट्रिक जो है वो जानते हैं, इसमें वो माहिर हैं। If you like, यदि तुम चाहो, I can even have them remove the body, I can even have them remove the body, मैं उनसे जो बॉडी है, मृत शरीर उसका, उसको भी हटवा दूंगा कि वो मारने के बाद उसको भी हटा देंगे। सदाओ कंसीडर, कंसीडर का अर्थ विचार करना, सोचना।
तो सदाओ ने विचार किया, सोचा और फिर कहा, that perhaps would be best, ये सबसे अच्छा होगा। एक्सीलेंसी, महामहिम, ही एग्रीड, वो सहमत हो गया। सदाओ है वो इस बात पर सहमत हो गया। थिंकिंग ऑफ हैना, हैना के बारे में सोचते हुए, क्योंकि हैना के लिए वो बहुत ज़्यादा मुसीबत था, हैना उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी जो कि सदाओ की पत्नी थी, इसलिए हैना के बारे में सोच करके वो बहुत ज़्यादा घबराया हुआ था और वो इस बात से सहमत हो गया कि ठीक है, उसको मारना ही सही रहेगा। He left the general's presence, फिर वो जनरल की प्रेजेंस को छोड़ देता है, यानी उसके घर से चला जाता है। Then and went home, और सदाओ जो है वो अपने घर चला जाता है। Thinking over the plan, plan के बारे में जो योजना बनाई थी ना उसके बारे में सोचते हुए। इन this way, इस तरीके से the whole thing, पूरा का पूरा जो मैटर है, पूरे का पूरा जो मामला है, would be taken out of his hand, उसके हाथों से बाहर चला जाएगा, यानी पूरा जो मामला है उसके अंदर सदाऊ है वो नहीं फंसेगा। Taken out of his hands, वो पूरा का पूरा मामला उसके हाथों से बाहर चला जाएगा। He would tell Hannah nothing, और वो हैना को कुछ भी नहीं बताएगा। सिंस, क्योंकि she would be timid, timid का अर्थ होता है भयभीत हो जाना, डर जाना, क्योंकि वो डर जाएगी at the idea of assassins, हत्यारों के विचार से भी। यदि उसको पता चला कि घर के अंदर हत्यारे आएंगे तो इस विचार से भी वो डर जाएगी। इन the house, घर में। एंड येट सर्टेनली, और फिर निश्चित रूप से सच पर्सन्स, इस प्रकार के जो व्यक्ति होते हैं, वह असेंशियल, वो आवश्यक होते हैं in an absolute state such as Japan was, एक एब्सोल्यूट स्टेट के अंदर। अब एब्सोल्यूट स्टेट क्या होता है? इसका अर्थ होता है पूर्ण, ठीक है। सच ए जापान वॉज, जैसा कि जापान था, यानी एक पूर्ण राज्य था जापान, एब्सोल्यूट स्टेट था। तो इस प्रकार के राज्य पर रूल करने के लिए ये जो इस प्रकार के हत्यारे होते हैं इनकी जरूरत होती है। He refuse to allow anything but reason. अब यहाँ पे देखिए, he refuse to allow anything but reason, यानी तर्क के अलावा, रीजन के अलावा किसी भी चीज़ को मना कर दिया था उसने। To be the atmosphere of his mind, अपने दिमाग का एटमॉस्फेयर बनने से, यानी अपने दिमाग के अंदर किसी दूसरी चीज़ को नहीं आने दिया था सिवाय रीजन के। केवल उसके दिमाग में तर्क ही आ रहे थे, रीजन ही आ रहे थे, और कुछ भी नहीं आने दिया। As he went into the room, जब वो कमरे में गया, where the American was in bed, जब अमेरिकन जो था वो बेड के अंदर था, यानी बिस्तर में था। But as he open the door, लेकिन जैसे ही उसने दरवाज़ा खोला, टू his surprise, तो डॉक्टर सदाऊ को बहुत ज़्यादा आश्चर्य हुआ। He found the young man out of bed. आश्चर्य क्यों हुआ? क्योंकि डॉक्टर सदाऊ ने उस युवक को बिस्तर से बाहर पाया, वो बिस्तर के अंदर नहीं था, लेटा हुआ नहीं था। And preparing to go into the garden, और वो क्या कर रहा था? Preparing to go into the garden, वो बगीचे में जाने की तैयारी कर रहा था, जो यंग मैन था, यानी जो अमेरिकन था इसके घर में।
What is this, ये क्या है? ही एक्सक्लेम्ड, सदाऊ है वो चीखा। Who gave you permission, तुम्हें किसने परमिशन the to leave your room, अपना कमरा छोड़ने की। I am not used to waiting for permission. Use to का अर्थ होता है आदी होना। I am not used to waiting for permission, मैं परमिशन का इंतजार करने का आदी नहीं हूँ। टॉम सेड गेली, टॉम ने यहाँ पर गेली के दो अर्थ होते हैं देखिए, एक तो गेली का अर्थ होता है खुशी से, आनंद से, और दूसरा इसका अर्थ होता है थोड़ा सा नाराज होते हुए। तो यहाँ पर नाराज होने वाला अर्थ है। टॉम ने नाराज होते हुए कहा कि मुझे परमिशन की आदत नहीं है, किसी से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। गॉश, हे भगवान, I feel pretty good again, मैं एकदम से सही हूँ। But will the muscles on this side, और इस साइड की जो मसल्स हैं, ऑलवेज फील स्टिफ। स्टिफ का मतलब बहुत ज़्यादा अकड़न महसूस करना। तो जो टॉम था उसने डॉक्टर सदाऊ से कहा कि इस साइड की जो मसल्स है क्या वो इसी तरीके से अकड़न महसूस करती रहेगी। Is it so, क्या ऐसा है? सदाऊ इंक्वायर्ड, सदाऊ ने पूछा, इंक्वायर किया कि तुम्हारे मसल में अकड़न हो रही है। सरप्राइज्ड, आश्चर्यचकित होते हुए सदाऊ ने पूछा। He forgot all ills, अब वो बाकी सारी चीज़ें हैं वो भूल गया था। Now I thought I had provided against that, he murmured. अब उसके बाद में देखिए सदाऊ ने कहा now I thought, अब मैंने सोचा, I had provided against that, कि मैंने इसके खिलाफ तो कुछ दिया था, अगेंस्ट का अर्थ खिलाफ, कि ये जो अकड़न है इसके खिलाफ तो कुछ दिया था। ही मर्मर्ड, वो बड़बड़ाया। He lifted the edge of the man shirt, फिर सदाऊ ने क्या किया, उस आदमी की शर्ट जो है उसके किनारे को ऊपर उठाया। And gazed at the, gaze का अर्थ होता है घूर कर देखना, एट the healing, heal का अर्थ होता है स्वस्थ होना, ठीक होना। तो डॉक्टर सदाऊ ने घूर करके देखा, एट the healing scar, जो ठीक होता हुआ घाव था उसको ध्यान से देखा। Massage may do it, he said. तो डॉक्टर सदाऊ ने कहा मसाज जो है वो इसको ठीक कर देगी, मसाज करनी पड़ेगी तुम्हारी, मालिश करनी पड़ेगी। If exercise does not, यदि एक्सरसाइज से ये नहीं हुआ है तो मसाज से ठीक हो जाएगा। It won't bother me much, ये मुझे ज़्यादा परेशान नहीं करेगा। बॉदर का अर्थ होता है परेशान करना। The young man said, उस यंग मैन ने कहा कि ये मुझे ज़्यादा परेशान नहीं करेगा। His young face was gaunt under the stubbly blonde beard. अब उसका जो यंग फेस था, gaunt under the stubbly blonde beard. Gaunt का अर्थ होता है स्टूडेंट्स कि बहुत टाइम तक कोई व्यक्ति भूखा रहता है, उसके बाद में उसका चेहरा बहुत ज़्यादा दुबला पतला हो जाता है, उसको कहते हैं गौंट। तो उसका जो चेहरा था वाज गौंट, वो बहुत ज़्यादा दुबला पतला हो गया था। Under the stubbly blonde beard, stubbly मतलब छोटे छोटे जो बाल होते हैं दाढ़ी के, खुंटी की तरह, उनको बोलते हैं। ब्लॉन्ड मतलब सुंदर, बियर्ड दाढ़ी को बोलते हैं। तो उसकी जो छोटे छोटे बाल थे दाढ़ी के, सुंदर बाल, तो उन बालों के अंदर जो चेहरा था वो बहुत ही ज़्यादा दुबला पतला नजर आ रहा था। से डॉक्टर, कहो doctor, I have got something, मुझे कुछ मिला है, I want to say to you, जो मैं तुम्हें कहना चाहता हूँ कि मेरे पास कोई दिमाग में है बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। If I hadn't met a Jap like you, Jap मतलब जापानीज व्यक्ति, if I hadn't met a Jap like you, यदि मैं तुम्हारी तरह किसी जापानीज व्यक्ति से नहीं मिलता, well I wouldn't be alive today, तो आज मैं जिंदा नहीं होता। I know that, मुझे ये बात पता है। सदाओ बोर्ड, सदाओ ने नीचे झुक करके, मतलब उसके सामने अपनी गर्दन से इशारा किया झुक करके, but he could not speak, लेकिन वो बोला कुछ भी नहीं, क्योंकि उसके मन में तो उसको मारने का प्लान चल रहा था, योजना बना करके आया था ये तो। Sure I know that, निश्चित रूप से मुझे ये बात पता है। Tom went on warmly, Tom went on, went on second form है, फर्स्ट फॉर्म होती है गो ऑन, का अर्थ होता है कैरी ऑन, जारी रखना। वार्मली का अर्थ होता है गर्मजोशी के साथ, उत्साह के साथ। तो उत्साह के साथ टॉम आगे बोलता रहा। His big thin hands gripping a chair, उसके बड़े पतले हाथ जो थे, बिग थिन हैंड्स ग्रिपिंग, वो जकड़े हुए थे, ए चेयर, एक कुर्सी को, were white at the knuckles, और उसके जो हाथ थे वो नकल से वाइट थे। यानी नकल क्या होता है, उंगलियों की गांठें होती है ना, उनको नकल्स बोलते हैं। तो उस व्यक्ति के जो उंगलियों की गांठें थी वो वाइट थी, वाइट कलर की थी। I guess, मैं अनुमान लगाता हूँ, if all the Japs were like you, कि सारे जापानी यदि तुम्हारी तरह हो जाए, there wouldn't have been a war, तो कोई युद्ध होगा ही नहीं। उस व्यक्ति ने कहा, यानी टॉम ने कहा कि यदि सारे जापानीज तुम्हारी तरह हो जाए तो युद्ध की नौबत ही नहीं आए। परहैप्स, शायद, Sadao said with difficulty, Sadao ने बड़ी कठिनाई के साथ कहा कि शायद ऐसा हो सकता है। एंड now I think, और अब मैं सोचता हूँ, you had better go back to bed. Had better का अर्थ होता है अच्छा होगा, गो बैक टू बेड कि तुम वापस बिस्तर पे चले जाओ। He helped the boy back into bed, अब सदाओ ने हेल्प करी उस लड़के की, बैक इनटू बेड, वापस बिस्तर में जाने में मदद करी। एंड then board, और फिर उसके सामने नमन किया, नमस्कार किया या जो भी है। Good night he said, Sadao ने कहा good night. Sadao slept badly that night. अब उस रात को, चूंकि सदाओ प्लान बना के आया था इस व्यक्ति के मर्डर का, तो सदाओ स्लेप्ट बैडली यानी बहुत ही बुरी तरह से नींद आई सदाओ को उस रात को। टाइम एंड टाइम अगेन, समय समय पर, ही वोक, वो जाग गया। थिंकिंग, ये सोचते हुए, he heard the rustling of footsteps. Rustle का अर्थ होता है सरसराहट की आवाज़, फुटस्टेप्स यानी कदम, कदमों के सरसराहट की आवाज़ सुन करके वो जाग गया था। The sound of a twig broken, अब किस किस चीज़ की आवाज़ उसने सुनी थी, कदमों की आवाज़ तो नहीं थी, कोई हत्यारे तो नहीं थे, लेकिन आवाज़ सुन करके वो जाग गया था। वो आवाज़ किस चीज़ की थी, तो यहाँ पे बताया the sound of a twig. Twig कहते हैं पेड़ की टहनी को, तो एक पेड़ की टहनी की जो आवाज़ है ब्रोकन, उसके टूटने की आवाज़ आई थी। और ए स्टोन Displaced in the garden, या फिर कोई पत्थर डिस्प्लेस्ड जो अपने स्थान से हट गया था, डिस्प्लेस हो गया था, इन the garden, बगीचे के अंदर कोई पत्थर है वो लुढ़क गया था, अपने स्थान से हट गया था, उसकी आवाज़ आई थी। A noise such as man might make, एक ऐसा शोर, सच है जैसे कि man might make who carried burden, यानी इस प्रकार का शोर जो एक आदमी करता है, यानी कुछ आदमी जो होते हैं वो करते हैं, who carried a burden, जो बोझ उठा करके लेके जाते हैं ना, तो वो किस तरीके का शोर होता है, उस तरीके की आवाज़ है इसको सुनाई दी थी। तो रात है इसकी अच्छी नहीं गई थी। The next morning, अगली सुबह क्या हुआ देखिए, he made the excuse, excuse का अर्थ होता है बहाना बनाना, तो सदाऊ ने बहाना किया to go first into the guest room, सबसे पहले गेस्ट रूम में जाने का बहाना बनाया। If the American were gone, यदि अमेरिकन चला गया, यानी जो हत्यारे आए उन्होंने उसको मार दिया और उसके बॉडी को ले गए वो, तो ये बात सोच रहा था doctor Sadao. If the American were gone, यदि अमेरिकन चला गया, he then could simply tell Hannah, तो वो हैना को बता देगा, that so the general had directed, जैसा कि जनरल ने निर्देश दिया था, यानी जनरल ने जो योजना बनाई थी वो योजना हाना को वो बता देगा यदि हत्यारे ने उनको मार दिया और उसकी बॉडी को लेकर के चले गए तो। But when he open the door, लेकिन जब उसने दरवाज़ा खोला, ही सो एट वंस, तो उसने तुरंत ही देख लिया था, that there on the pillow, वहाँ तकिए पर, was the shaggy blonde head, shaggy मतलब जबराला, मतलब घुंघराले लंबे जो बाल होते हैं उनके लिए इस्तेमाल करते हैं, ब्लॉन्ड मतलब सुंदर, तो लंबे जबराले बालों वाला सुंदर जो सिर था वो तकिए के ऊपर वहाँ पे था, यानी वो जो अमेरिकन था वो अभी भी कमरे के अंदर था, कोई हत्यारे नहीं आए थे, कोई उसका मर्डर नहीं हुआ था, कुछ भी नहीं हुआ था, वो अभी भी कमरे में था। He could hear the peaceful breathing, तो सदाओ है वो सुन सकता था the peaceful breathing, शांति से सांस लेने की आवाज़, ब्रीदिंग ऑफ स्लीप, यानी नींद के अंदर शांतिपूर्ण सांस लेने की आवाज़ सदाओ को सुनाई दे रही थी। And he close the door again quietly, और सदाओ ने दरवाजे को फिर शांति से धीरे से बिना आवाज़ किए बंद कर दिया। He is asleep, he told Hannah, तो सदाओ ने हाना को बताया अपनी वाइफ को, he is asleep, कि ये तो सो रहा है, सोया हुआ है। He is almost well to sleep like that, कि ये इस तरीके से सोया हुआ कितना ठीक लग रहा है। What shall we do with him, हम इसका क्या करेंगे। हैना विस्पर्ड, हैना फुसफुसाई, हर ओल्ड रिफ्रेन, रिफ्रेन कहते हैं संगीत को, राग को, तो हैना ने अपना पुराना राग है वो अलापा कि हम इसका करेंगे क्या। सदाऊ शूक his head, Sadao ने अपना सर हिलाया। I must decide in a day or two, मैं एक दो दिन में डिसाइड कर लूँगा कि इसका क्या करना है। ही प्रॉमिस्ड, तो सदाऊ ने अपनी वाइफ से प्रॉमिस किया कि एक दो दिन मेरे को दो, मैं डिसीजन करता हूँ कि इसका क्या करेंगे। बट सर्टेनली, लेकिन निश्चित रूप से ही थॉट, उसने सोचा, the second night must be the night, कि दूसरी जो नाइट है, सेकेंड नाइट, पहली रात तो कोई हत्यारे नहीं आए थे, तो दूसरी नाइट जो है उसने सोचा कि इस रात को तो हत्यारे आएंगे ही आएंगे। There rose a wind that night, तो उस रात को भी एक हवा है वो चलने लगी।
विंड जो है हवा, वो चलने लगी। And he listen to the sounds of bending boughs and whistling partitions. फिर आवाज़ सुनाई दी डॉक्टर सदाऊ को रात को, to the sounds of bending boughs. अब यहाँ पे किस चीज़ की साउंड सुनाई दे रही थी? बेंडिंग, झुकती हुई, बोज मतलब शाखाएं, एंड विस्लिंग पार्टीशंस, और सीटी बजाते हुए जो पार्टीशंस होते हैं विभाजक, जैसे किसी अलमारी को खोलते हैं तो जो आवाज़ आती है ना दरवाजों से, उसको बोलते हैं, तो वो आवाज़ें इसको सुनाई दी रात को। हैना वोक टू, होना भी जाग गई, हैना है वो भी जाग गई। Ought we not to go and close the sick man's partition, क्या हमें नहीं जाना चाहिए और जो बीमार आदमी है उसके पार्टीशन को, यानी जो गार्डन की तरफ हिस्सा खुला है, उसका दरवाज़ा खुला है, उसको बंद नहीं करना चाहिए। सी आस्क्ड, उसने पूछा, अपने हस्बैंड से पूछा, क्योंकि दरवाज़ों की आवाज़ आ रही थी ना, दरवाजे, हवा तेज चल रही थी तो उस वजह से दरवाजे आके पीछे हो रहे थे, तो वो जो आवाज़ आ रही थी तो हैना ने कहा अपने हस्बैंड से, ought we not to go and close the sick man's partition, क्या हमें नहीं जाना चाहिए और उस सिक मैन के पार्टीशंस को यानी दरवाजे को बंद नहीं कर देना चाहिए। नो, सदाओ सेड, सदाओ ने कहा नहीं। He is able now to do it for himself, वो अब ये काम खुद करने के योग्य है, वो खुद कर सकता है। बट the next morning, लेकिन अगली सुबह, the American was still there, American फिर भी वहीं पे था, यानी अगली सुबह भी वहीं पे था, रात को कोई हत्यारे फिर नहीं आए थे। Then the third night of course must be the night, फिर सदाओ ने सोचा कि तीसरी रात जो है वो तो रात होनी चाहिए, यानी उस रात को तो हत्यारे आएंगे ही आएंगे। The wind change to quiet rain, अब जो हवा थी वो बदल गई, टू क्वाइट रेन, धीमी धीमी शांतिपूर्ण बरसात होने लगी। And the garden was full of, और जो बगीचा था वो भरा हुआ था। अब बगीचा है वो किससे भरा हुआ था? फुल ऑफ the sound, आवाज़ों से, यानी बगीचे में से विभिन्न प्रकार की आवाज़ें आ रही थी। Dripping eaves and running springs, अब किस तरह की आवाज़ें, दो आवाज़ों के बारे में आपको बताया यहाँ पे। एक तो आवाज़ आ रही थी ड्रिपिंग ईव्स, ईव्स कहते हैं जो मकान के छज्जे होते हैं घरों के अंदर, तो उनको बोलते हैं। तो ड्रिपिंग ईव्स यानी छज्जों पर से पानी गिर रहा था, वो आवाज़ आ रही थी। रनिंग स्प्रिंग्स, और झरने बह रहे थे, यानी पानी बह रहा था, उसकी आवाज़ आ रही थी। Sadao slept a little better, Sadao थोड़ा सा अच्छी नींद में सोया। But he woke at the sound, लेकिन वो आवाज़ सुनकर जाग गया। ऑफ ए क्रेस, एक धड़ाम की, क्रेस मतलब धड़ाम, कोई चीज़ जोर से गिरना, तो ऐसी कोई आवाज़ सुन के वो जाग गया। And leap to his feet, leap मतलब एकदम उछल कर खड़ा हो गया, टू his feet, अपने पैरों पर। What was that, ये क्या था? हाना क्राइड, हाना जोर से चीखी, ये किस चीज़ की आवाज़ थी? The baby woke at her voice, और जो बच्चा था वो भी अपनी माँ की आवाज़ सुन करके जाग गया। And began to wail, wail मतलब रोना, और उस बच्चे ने रोना शुरू कर दिया। I must go and see, मुझे जाना होगा और देखना होगा। तो हाना ने कहा कि मैं जाकर के देखती हूँ किस चीज़ की आवाज़ थी। बट he held हर, लेकिन डॉक्टर सदाओ ने उसे रोक लिया। And would not let her move, और उसे हिलने नहीं दिया, यानी उसे जाने नहीं दिया, पकड़ लिया उसको। सदाओ, she cried, उसने जोर से कहा कि Sadao, what is the matter with you, तुम्हें क्या हो गया है। Don't go, मत जाओ। ही मटर्ड, वो बड़बड़ाया, धीरे से कहा उसने कि मत जाओ, don't go, मत जाओ, क्योंकि डॉक्टर सदाओ को ये लगा कि आज तो बिल्कुल हत्यारे हैं वो आए होंगे और वो हत्या है वो इस व्यक्ति की कर रहे होंगे, तो इसलिए उसने अपनी वाइफ को बाहर नहीं जाने दिया। उसने कहा कि मत जाओ तुम। His terror infected हर, उसका जो टेरर था, डर था, यानी डॉक्टर सदाओ का जो डर था, इन्फेक्टेड हर, उसने उसको भी प्रभावित किया, हाना को भी प्रभावित किया। And she stood breathless, breathless मतलब आवाक, मुंह खोलकर, मुंह खुला का खुला रह जाना। तो अपने हस्बैंड को जब इतना डरा हुआ देखा तो हैना है वो भी ब्रेथलेस खड़ी थी, यानी आवाक खड़ी थी, वेटिंग और इंतजार कर रही थी। There was only silence, अब केवल साइलेंस थी, चुप्पी थी। टुगेदर, साथ साथ, they crept back into the bed, वे रेंगते हुए वापस बिस्तर के अंदर आए। The baby between them, और जो बच्चा था उनका वो उनके बीच में था। Yet when he opened the door of the guest room, फिर भी जब उसने गेस्ट रूम का दरवाजा खोला, इन the morning सुबह, there was the young man, तो यंग मैन वहीं पे था, यानी अमेरिकन व्यक्ति था वो वहीं पर था। चौथी रात को भी कोई हत्यारे नहीं आए थे। He was very gay, वो बहुत ही ज़्यादा, गे का अर्थ होता है बहुत ही ज़्यादा खुश होना, बहुत ज़्यादा आनंद में होना। तो जो अमेरिकन था वो बहुत ही ज़्यादा खुश था, आनंद में था। एंड हैड ऑलरेडी वॉश्ड, और उसने स्नान कर लिया था। And was now on his feet, और अब अपने पैरों के ऊपर वो खड़ा था। He had asked for a razor yesterday, कल रात को उसने रेजर मांगा था। यस्टरडे यानी बीते हुए कल उसने एक रेजर मांगा था। एंड हैड सेव्ड हिमसेल्फ, और अपनी दाढ़ी बना ली थी। And today there was a faint colour, और आज एक हल्का सा कलर था इन his cheeks, उसके गालों पर, यानी उसके गालों पर आज एक रौनक दिखाई दे रही थी, क्योंकि उसने सेव कर लिया था अपने आप को, दाढ़ी बना ली थी और स्नान किया हुआ था। I am well, he said joyously, उसने खुशी से कहा, आनंद के साथ कहा, I am well, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। Sadao drew his kimono round his weary bed, तो सदाओ ने क्या किया, देखिए यहाँ पे किमोनो तो वर्ड पहले आ चुका है। ये एक प्रकार का वस्त्र होता है जो कि जापानीज लोग हैं वो इस्तेमाल करते हैं। तो सदाओ ने जो किमोनो था अपना round his weary body, weary मतलब थका मांदा, थका हुआ, तो उसका थका हुआ शरीर था उसके ऊपर डाला।
He could not, he decided suddenly, Sadao ने अचानक से ये डिसाइड किया, गो थ्रू अनदर नाइट, कि वो एक और रात अब इंतज़ार नहीं कर सकता, क्योंकि हत्यारे तो आ नहीं रहे थे मारने के लिए, 4 रात इसने इंतज़ार किया था, अब वो सोच रहा है कि वो एक और रात इंतज़ार नहीं कर सकता। It was not that, ऐसा नहीं था कि he cared for this young man is life, कि वो इस युवक के जीवन की परवाह करता था, ये बात नहीं थी, सदाऊ को इसके जीवन की कोई परवाह नहीं थी। No, simply it was not worth the strain. वजह क्या थी? स्ट्रेन कहते हैं तनाव को, वो तनाव है वो सहन नहीं कर पा रहा था, क्योंकि उसकी वाइफ को भी तनाव अब हो रहा था बहुत ज़्यादा घर के अंदर, वो भी डर रही थी, और सदाऊ है उसको भी तनाव है, वो सहन नहीं हो पा रहा था, इसलिए वो उससे छुटकारा पाना चाहता था जल्दी से जल्दी। उसने 4 रातें इंतजार किया हत्यारों का, लेकिन किसी भी रात हत्यारे नहीं आए, इसलिए अब बहुत ज़्यादा हो गया था और एक और रात वो इंतज़ार नहीं करना चाहता था। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो के अंदर तो यहीं तक पढ़ेंगे, आगे का लेसन है वो एक और वीडियो में हम पढ़ेंगे, तो अगले वीडियो का वेट कीजिए और देखिए आगे क्या होता है, सदाऊ क्या करता है इसके साथ। तब तक के लिए जय हिंद।